sidharth Nigam ने 13 सेकंड्स में फैंस को कैसे किया सरप्राइज्ड? सलमान ने क्यों तोड़ा डीएसपी से नाता? हेलो फ्रेंड्स, मैं रितु शर्मा आप सभी का बॉलीग्रैड स्टूडियोज में स्वागत करती हूँ। आज मैं लाई हूँ फिल्मी जगत की दिलचस्प और मनोरंजक खबरें। आज खबर सलमान से जुड़ी हुई है। सलमान की अपकमिंग movie kabhi eid kabhi diwali किसी न किसी वजह से चर्चा में बनी रहती है। सलमान अपनी इस फिल्म के लिए बहुत एक्साइटेड हैं। इस movie में कई Bollywood और टॉलीवुड स्टार्स नजर आने वाले हैं। पूजा हेगड़े लीड रोल में नजर आएंगी और इस movie में शहनाज गिल भी नजर आने वाली हैं। आप सभी तो जानते ही होंगे कि sidharth Nigam भी इस movie में शामिल हो चुके हैं। sidharth Nigam ने अलादीन नाम तो सुना होगा से पॉपुलैरिटी हासिल की थी। sidharth Nigam टेलीविजन की दुनिया के प्रमुख नामों में से हैं और उनके एक्टिंग के कारण उनके बहुत बड़े फैंस हैं। sidharth ने बहुत कम उम्र में टेलीविजन की दुनिया में कदम रखा और बाद में कई डेली शो में अभिनय किया और अपने लिए एक जगह बनाई। sidharth अपने फिटनेस और अपने डैशिंग लुक और अपने फैंस का मनोरंजन करने के लिए जाने जाते हैं। इस बार स्टार ने अपने मनमौजी स्टंट से फैंस का मनोरंजन करते हुए इंस्टाग्राम पर तहलका मचा दिया। kabhi eid kabhi diwali के स्टार को 13 सेकंड में 13 बैक फ्लिप करते देखा गया, जो अपने आप में रिकॉर्ड तोड़ है। इस क्लिप को शेयर करते हुए sidharth ने कैप्शन दिया, क्या मुझे बता सकते हैं कि मैंने कितने फ्लिप किए? सोशल मीडिया पर sidharth के इंटरनेट पर फिटनेस आइकन के रूप में टैग करते हुए उनकी तारीफ की है। फैंस उनके वीडियो को काफी पसंद कर रहे हैं। करणवीर बोहरा, शादान फारूकी, टीना दत्ता जैसे कई स्टार्स ने उनकी बैकफ्लिप रील पर sidharth Nigam की तारीफ की है। कुछ हफ्ते पहले ये खबर आई थी कि सलमान खान पुष्पा movie के सॉन्ग डायरेक्टर देवी श्री प्रसाद को अपनी अपकमिंग movie kabhi eid kabhi diwali के लिए सॉन्ग तैयार करने के लिए चुना था। हालांकि ये बताया गया है कि अभिनेता सलमान और सॉन्ग डायरेक्टर के रास्ते अलग हो गए हैं। इतना ही नहीं, यह भी दावा किया जाता है कि सलमान ने अब फिल्म के लिए बैकग्राउंड स्कोर तैयार करने के लिए केजीएफ फेम रवि बसरूर की ओर रुख किया है। रिपोर्ट्स के मुताबिक सलमान और डीएसपी ने एक दूसरे को अलग कर दिया।
ये दावा किया जाता है कि एक्टर प्रसाद द्वारा फिल्म के लिए तैयार किए गए सॉन्ग से खुश नहीं थे, जिससे वे बाहर निकल गए। रिपोर्ट्स के मुताबिक सलमान ने बसरूर को लिया है। रवि बसरूर सॉन्ग्स भी बनाते हैं और भाईजान के लिए स्पेशल ट्रैक पर भी काम कर रहे हैं। सलमान के साथ उनके फैंस भी बहुत खुश हैं। सभी इस मूवी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। हम आपको इस मूवी से जुड़ी जानकारियां प्रोवाइड कराते रहेंगे। तब तक के लिए बने रहिए मेरे साथ और देखते रहिए Bollygrad स्टूडियोज।